दोस्तों, Haryana police male constable, female constable, SI भर्ती को लेकर जो है दोस्तों अभी अभी बड़ी खबर आई है। सिलेक्शन प्रोसेस जो है दोस्तों आपका क्या होने वाला है, कितने अंक का जो है दोस्तों आपका रिटन एग्जामिनेशन होगा, फिजिकल के अंक दिए जाएंगे या फिर नहीं दिए जाएंगे, सामाजिक आर्थिक मापदंड के जो अंक हैं वो जोड़े जाएंगे या फिर नहीं जोड़े जाएंगे। सिलेक्शन प्रोसेस को लेकर जो है दोस्तों ए टू जेड जानकारी इस वीडियो के माध्यम से आपको प्रोवाइड करवाई जाएगी। अगर आप जाना चाहते हैं तो वीडियो को अंत तक जरूर देखना। नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत करते हैं हमारे YouTube channel Yogi Smart में। दोस्तों, अगर आपने अभी तक हमारे YouTube channel Yogi Smart को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लें और साथ में दिए गए बेल आइकन को दबा लें ताकि लेटेस्ट इन्फॉर्मेशन आप तक सबसे पहले पहुंच सके। दोस्तों, वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आप सभी से रिक्वेस्ट है, अगर आपने अभी तक हमारे Telegram Channel को ज्वाइन नहीं किया तो प्लीज़ Telegram Channel को ज्वाइन कर लें। Telegram Channel का लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया गया है और हमारे Telegram Channel का नाम है Yogi Smart. जॉब या जॉब से जुड़ी सभी जानकारी सबसे पहले पाने के लिए YouTube channel Yogi Smart को सब्सक्राइब जरूर करें। दोस्तों, Haryana Police भर्ती जो कि आपके 5000 मेल कांस्टेबल और 1000 फीमेल कांस्टेबल की जो भर्ती है, साथ ही जो है दोस्तों आपकी Haryana Police सब इंस्पेक्टर भर्ती, सब इंस्पेक्टर भर्ती के लिए जो है दोस्तों अभी पद निर्धारित नहीं किए गए हैं कि कितने पदों पर जो है दोस्तों आपकी सब इंस्पेक्टर के पदों पर भर्ती होगी, लेकिन भर्ती होगी ये कन्फर्म है। अभी इसके पद जो है दोस्तों नहीं बताए गए हैं कि कितने पदों पर ये भर्ती प्रक्रिया जो है की जाएगी। अब बात करते हैं दोस्तों Haryana police male constable and female constable की भर्ती के नियम को लेकर, क्योंकि आप भी काफ़ी लंबे समय से इंतज़ार कर रहे हैं कि Haryana police male constable female constable की भर्ती के नियम क्या हैं, क्योंकि इसमें भी जो है दोस्तों तीन चार बार जो है दोस्तों इसके नियम में बड़ा बदलाव किया गया है। कभी इसमें फिजिकल के अंक जोड़े जाते हैं तो कभी फिजिकल के अंक को हटा दिया जाता है, कभी सामाजिक आर्थिक मापदंड के अंक जोड़े जाते हैं तो कभी सामाजिक आर्थिक मापदंड के अंक को हटा दिया जाता है। अब जो है दोस्तों एक बार फिर से पुलिस डिपार्टमेंट की द्वारा जो है दोस्तों Haryana Police भर्ती के नए नियम जारी किए गए हैं। क्या है दोस्तों नए नियम, सिलेक्शन प्रोसेस क्या है, वीडियो को अंत तक जरूर देखना। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा दोस्तों शेयर जरूर करें। ये देख सकते हैं दोस्तों Haryana Police कांस्टेबल भर्ती जो है इसकी, इसके जो नियम है, इसकी जो फाइल है वो हरियाणा के सीएम मनोहर लाल खट्टर के पास पहुंच चुकी है। अब जो है दोस्तों फरवरी में कैबिनेट की जो बैठक होगी उस बैठक में जो है दोस्तों ये तय किया जाएगा ये नियम लागू होंगे या फिर नहीं होंगे। किस प्रकार से जो है दोस्तों आपकी मेल कांस्टेबल फीमेल कांस्टेबल की भर्ती होगी। इसमें जो है दोस्तों सबसे पहले पीएमटी करवाया जाएगा आपका। आवेदन मांगने के बाद जो है दोस्तों सबसे पहले ग्रुप सी सीईटी पास जो कैंडिडेट रहेंगे वो अपने कट ऑफ के अनुसार पीएमटी के लिए बुलाए जाएंगे। पीएमटी में जो है दोस्तों हाइट और छाती का माप होगा। इस बारे में हाइट ज़्यादा होने पर अतिरिक्त अंक नहीं दिए जाएंगे, क्योंकि इससे पहले जो नियम बनाए गए थे उसमें जिनकी हाइट ज़्यादा है या फिर वो जो दौड़ का जो समय है उस दौड़ के समय को पहले पूरा कर लेते हैं जो निर्धारित समय दिया गया है उससे पहले अगर पूरा कर लेते हैं तो उसमें भी जो है दोस्तों एक्स्ट्रा मार्क्स दिए जा रहे थे, लेकिन अब की बार ऐसा नहीं है। फिजिकल में कोई मार्क्स नहीं मिलेगा, फिजिकल को केवल और केवल आपने क्वालिफाई करना है। उसके बाद जो है दोस्तों जो भी पीएमटी को पास करेंगे उनको पीएसटी के लिए बुलाया जाएगा। पीएसटी में जो है दोस्तों आपकी दौड़ रहेगी तय समय से कम में दौड़ पूरी करने पर भी इसमें कोई अंक आपको नहीं मिलेंगे। उसके बाद जो है दोस्तों जो कैंडिडेट पीएसटी पीएमटी को पास करेंगे उनको नॉलेज टेस्ट के लिए बुलाया जाएगा। उनमें से पदों की संख्या के चार गुना कैंडिडेट को जो है नॉलेज टेस्ट के लिए बुलाया जाएगा। यानी कि स्टार्टिंग में जो है फिजिकल की अगर हम बात करें तो दोस्तों फिजिकल में दस गुना कैंडिडेट को बुलाया जाएगा। उसके बाद जो पीएसटी पीएमटी को क्लियर करेंगे उनमें से जो है दोस्तों चार गुना कैंडिडेट को जो है इसमें बुलाया जाएगा। नॉलेज टेस्ट में जो है दोस्तों सभी प्रकार के प्रश्न पूछे जाएंगे जिसमें एक समान अंक होंगे। कंप्यूटर से जुड़े भी क्वेश्चन होंगे, हरियाणा से जुड़े भी क्वेश्चन होंगे, Haryana Police से जुड़े भी अब की बार आपके क्वेश्चन होने वाले हैं होने वाले हैं। 94.5 मार्क्स का जो है दोस्तों आपका ये एग्ज़ाम होने वाला है, जो नॉलेज टेस्ट है। गलत उत्तर देने पर नेगेटिव मार्किंग नहीं है, लेकिन पांच घोड़े दिए जाएंगे। पांच में से अगर उनमें से एक अगर उसको खाली छोड़ देते हैं आप तो उसमें जो है दोस्तों आपके एक जो क्वेश्चन जो है उसका अंक काटा जाएगा, यानी कि उस समय नेगेटिव मार्किंग होगी। अगर आप गलत आंसर देते हैं तो गलत आंसर की कोई नेगेटिव मार्किंग इसमें नहीं है। उसके बाद जो है दोस्तों एनसीसी जो नॉलेज टेस्ट पास करेंगे उन सभी के दस्तावेज जांच के लिए उनको बुलाया जाएगा। उसमें जो है दोस्तों क्या-क्या अंक दिए जाएंगे। उच्च शिक्षा के लिए कोई अ-, अतिरिक्त अंक नहीं दिए जाएंगे। जैसे कि अपने अगर ये बारहवीं पास भर्ती है, अगर आपने ग्रेजुएशन पोस्ट ग्रेजुएशन कर रखी है तो आपको एक्स्ट्रा मार्क्स नहीं मिलेंगे। मगर एनसीसी जिनके जिन्होंने कर रखा है उनको तीन अंक दिए जाएंगे। इनमें भी तीन अंक बांटे गए हैं, लेवल ए के एक, लेवल बी के दो और लेवल तीन के तीन अंक। उसके बाद जो है दोस्तों सामाजिक आर्थिक मापदंड के अंक, सामाजिक आर्थिक मापदंड के ढाई फीसदी अंक मिलेंगे। और उसके बाद जो है दोस्तों फाइनल जो लिस्ट रहेगी वो आपकी तैयार की जाएगी और कट ऑफ के अनुसार जो है कैंडिडेट को इसमें सेलेक्ट किया जाएगा। ये है दोस्तों Haryana Police Constable भर्ती 2024 का सिलेक्शन प्रोसेस। अगर फिर भी किसी को कोई भी डाउट रहता है तो कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं या फिर आप हमारे Telegram Channel से जुड़ सकते हैं। Telegram Channel का लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया गया है और हमारे Telegram Channel का नाम है Yogi Smart.